ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। काफ़ी मशहूर शेर है अकबर इलाहाबादी का। अक्सर कहा जाता है हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। बड़ा अजीब मामला देश में चल रहा है। अगर कोई सत्ताधारी पार्टी की हिमायत में है तो सच्चा राष्ट्रवादी देशभक्त, और आगे आप सत्ता से सवाल पूछोगे तो देशद्रोही और राष्ट्र विरोधी ठहराए जाओगे। यह फार्मूला इससे पहले भी हिटलर की जानिब से चलाया गया था। यह भी कहा जाता है कि जब आवाम की ज़रूरतों को, इनकी बुनियादी मसाइल को हल नहीं कर सकते तो इन्हें राष्ट्रवाद या धर्म का लॉलीपॉप दे दो, आवाम असल मसाइल भूल जाएगी। जिस काम को नाजियों के खिलाफ हिटलर या मुसोलिनी ने किया था वही काम फिलहाल मोदी शाह कर रहे हैं, ऐसा बार बार विपक्षी जानिब से कहा जा रहा है। शायद ही दुनिया में किसी पार्टी या खुद इमरान खान ने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया होगा। इतना पाकिस्तान का नाम तो भाजपा संघ परिवार या भाजपा के नेताओं ने लिया होगा। खुद प्रधानमंत्री से लेकर गृह मंत्री और दीगर जिम्मेदार भाजपा कायद की सुबह शाम पाकिस्तान का नाम लिए बगैर नहीं होती। जैसे देहली इंतखाबात में भाजपा को जलील होना पड़ा, उम्मीद यही की जा रही थी कि शायद भाजपा आने वाले चुनाव में हिंदू मुस्लिम नहीं करेगी, पर यह उम्मीद गलत साबित हो रही। फिर से हिंदू मुस्लिम का खतरनाक खेल भाजपा खेल सकती है, ऐसा कयास लगाया जा रहा है, क्योंकि विकास का कोई मॉडल इनके पास है ही नहीं। लिहाजा पाकिस्तान हिंदू मुस्लिम और चुनाव के करीब राम मंदिर का खेल भी खेला जा सकता है। पर सवाल यह उठता है कि राष्ट्रवाद बनाम राष्ट्रद्रोह आखिर है क्या? कौन लोग हैं जो देश को खोखला करना चाहते हैं? यहीं पर असल सवाल के जवाबात है। किसी धर्म मजहब के लोगों को इस कदर किस कदर बदनाम करो कि खुद के जुर्मों पर पर्दा भी पड़े और सवाल भी कोई ना पूछे। वो इसी के इजलास में कोई अमूल्य नाम की लड़की पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाती है तो यूं ही नहीं लगा, इसके पीछे बड़ी साजिश है। इस वारदात के फौरन बाद अचानक भाजपा के प्रवक्ता संबित पात्रा प्रेस कॉन्फ्रेंस का एहतमाम करते हैं और एक समाज को जानबूझकर उकसाने की भी बात करते हैं। ऐसा कहते हुए पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले कुछ लोग हैं, ऐसा इनका कहना है। एक तरफ अकलियतों को जानबूझकर पाकिस्तानी होने की साजिश करना और दूसरी तरफ पाकिस्तान के लिए खुफिया जानकारी देने वाले लोग पकड़े जाना, जिनके नाम बहुसंख्यक समाज से है, तो पूरा मीडिया खामोश रहता है। अगर कोई खान होता तो टीवी डिबेट होती, सुबह शाम देश खतरे में होने की ब्रेकिंग न्यूज पर चिल्ला चीख चीखना चिल्लाना होता। पर एक तरफ सन्नाटा छाया हुआ है, क्योंकि जो लोग पकड़े गए हैं किसी और समाज से हैं। मामूली नहीं, तेरह में से ग्यारह लोग तो नेवी से नेवी से हैं। पिछली मर्तबा देविंदर सिंह को पकड़ा गया था, जो हिजबुल मुजाहिदीन जो हिजबुल मुजाहिदीन के दो कमांडरों को दिल्ली में ले जा रहा था। 26 जनवरी के मौके पर धमाकों को अंजाम देने की बात कही जा रही थी। अगर खुदा ना खास्ता कुछ हो जाता तो किसे जिम्मेदार ठहराया जाता, कितने बेगुनाह गिरफ्तार किए जाते। यही वह देविंदर सिंह है जो कश्मीर में बैरूनी ममालिक के वफ्द के साथ घूमता तस्वीरों में नजर आता है। मतलब जो मरकजी हुकूमत यानी मोदी सरकार में इसका कितना रसूख है। इससे पहले के धमाकों की और दहशत दहशतगर्द वारदातों की फिर से जांच होनी चाहिए ताकि असली देशद्रोही इस देश की जनता के सामने बेनकाब हो जाए। सियासी मुफाद हासिल करने के लिए कितना घटिया खेल इस देश में खेला जा रहा है, इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। आखिर इन देशद्रोही का तज़किरा अखबार मीडिया में क्यों नहीं किया जाता? क्या इसलिए क्योंकि इनका नाम संगीत कुमार रिंकू, त्यागी देवशरण गुप्ता, संजय त्रिपाठी, पंकज अय्यर, संजय रावत, विकास कुमार, राहुल सिंह, बाबुल सिंह, दीपक त्रिवेदी, ऋषि मिश्रा, वेद राम और सतीश मिश्रा है। क्या अब इनके लिए नारा लगाया जाएगा कि देश के गद्दारों को गोली मारो सारों? संबित पात्रा, अनुराग ठाकुर आखिर क्यों खामोश है? प्रधानमंत्री जिन्होंने कपड़ों से फसादियों के पहचान का दावा किया था, यह तो सरासर देशद्रोह है। फिर क्या बात है कि पहचानने नहीं जा रहे? यह वो नेवी के अफसर है जिन्होंने भारत की खुफिया जगहों की तस्वीरें पाकिस्तान को भेज रहे थे और इसके बदले पैसे भी ले रहे थे। यह पहला मामला नहीं है, ऐसे कई वाकये पेश आए जिन्होंने फौज के आला ओहदे पर बैठकर देशद्रोही कामों को अंजाम दिया। पर देश में अजीब रस्म बनी हुई है, सवाल पूछने के लिए मखसूस मजहब का मानने वाला होना ज़रूरी है। अगर खान अब्दुल नहीं है तो फिर जुर्म माफ़ किए जाते हैं, इनका चर्चा नहीं होता क्योंकि राष्ट्रवाद और राष्ट्रद्रोह के मायनों को धर्म के आधार पर तोला जाता है। यही वो बात है इस देश के भाईचारे को ख़त्म करती है। यही कुछ सियासतदान चाहते हैं, इन्हें हुकूमत चाहिए और हर हाल में चाहिए। इसके लिए संविधान, लोकतंत्र कोई मायने नहीं रखता। वक्त आ गया है कि किसी हाल में देश के भाईचारा जो इस देश की रूह है, आत्मा है, इसे बचाना है, वरना सियासी मुफाद में अंधभक्त देश को बर्बाद करने से नहीं चूक सकते। वक्त निकल जाएगा, इससे पहले हमें जागना चाहिए और सच्चा देशभक्त और अंधभक्त में फ़र्क करके देशद्रोही का पता लगाना चाहिए, फिर वह किसी भी मजहब या भाषा धर्म का। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।